आपके भाई रणवीर ने TRS clips hindi की शुरुआत की है। क्यों? आपके साथ नॉलेज शेयर करने के लिए। यह है इंडिया का सबसे स्मार्ट Podcast का सबसे smart clips channel TRS clips Hindi. Subscribe, click on the bell icon. कोई कोई लोग कहते हैं कि जिस युग से हम जी रहे हैं, आ, ये मैं आपको कलयुग का सवाल नहीं पूछने वाला हूँ, मैं आपको pralay के बारे में पूछने वाला हूँ। क्या यही pralay है? ये जो कोविड हो रहा है, ये इतने सारे नेचुरल डिजास्टर्स हो रहे हैं, यही सब pralay है? और pralay होता क्या है?
रणवीर, ये सब परिस्थितियां तो विश्व भर में हमेशा आती ही गई हैं इतिहास में। कभी भूकंप आया, कभी समुद्री तूफान आया और कभी प्लेग आ गया। तो ये माया के संसार में तीन प्रकार के दुख सताते हैं। एक को कहते हैं आध्यात्मिक, एक को कहते हैं आदि भौतिक, एक को कहते हैं आदि दैविक। तो आध्यात्मिक मतलब अपने ही शरीर से और अपने ही मन से जो व्यक्ति दुखी हो रहा है, बाहर से कोई आवश्यकता नहीं है, स्वयं डिप्रेशन में चले गए। और दूसरा है आदि भौतिक, बाकी प्राणियों से दुख मिला। और तीसरा है आदि दैविक, अब दैवी कारणों से दुख मिला। तो ये जो वायरस इत्यादि फैला, अब ये दैवी कारण बन गए इसमें। तो ये तो आते जाते रहेंगे। हमको ये सोचना चाहिए कि ये दुख मिल क्यों रहे हैं। तो सांख्य दर्शन कहता है, दुख त्रयाभिघाता जिज्ञासा तदभिघात के हेतौ। हे मनुष्यों, तुमको क्यों दुख मिल रहा है, ये जिज्ञासा करो। तो वो जब जिज्ञासा करोगे तो तुम धीरे धीरे फिर सत्य पर पहुंच जाओगे कि मैं हूं कौन, इस संसार में क्यों आया हूं और दुख को मिटाने का साधन क्या है।
व्हाट्स योर आंसर सर? क्यों हो रहा है ये? कि हर, हर किसी के साथ अलग वजह से हो रहा है ये कि आ, मानव जाति ने मिलकर कुछ गलत चीज़ें की है इसलिए सब कुछ हो रहा है?
अब ऐसा तो लोग कहते हैं अभी हम सब मिलके पाप किए तो भगवान ने ये दंड दे दिया, लेकिन ये सब बातों में जीवों का कल्याण भी होता है। तो लोग इतना भाग रहे थे भौतिकवाद की ओर, और भगवान ने थोड़ा सा एक पॉज दे दिया, रुको भाई तुम सोचो तुम क्यों भाग रहे हो। सब लोग अपने घर में बंद हो गए, सब लोग सोचने लगे भाई मेरे जीवन की प्रायोरिटीज़ क्या है। तो कई लोग आके कहते हैं स्वामी जी वो लॉकआउट में हम पहली बार अपने अंदर गए और बहुत उन्नति कर लिए। तो कष्ट तो बहुत मिला, लेकिन कष्ट में ही उत्थान भी होता है। हम अपने परिस्थिति में कंफर्टेबल हो जाते हैं।
हम्म।
भगवान कहते हैं भी तुम्हारा लक्ष्य कंफर्टेबल होना नहीं है, तुम्हारा लक्ष्य है अपने को और ऊपर उठाना। तो हमारे comfort zone से भगवान हमको बाहर धकेल देते हैं। अब वो विपरीत परिस्थिति आई, हम लोग उससे जूझ रहे हैं, तो कैसे जूझेंगे? अपने शक्ति का विकास करना पड़ेगा। इस प्रश्न का समाधान तो मेरे पास है ही नहीं, तो फिर और ज्ञान को बढ़ाना पड़ेगा। तो उसमें हम लोगों की उन्नति होती है। भगवान जबरदस्ती जीवों की उन्नति कराते हैं।